नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना जेबी और लेकर आया हूं आज आपके लिए एक और नया किस्सा। दोस्तों, आज बात करेंगे हम बचपन की कुछ कहानियों की, कुछ किस्सों की। एक बचपन में हम लोगों ने कहानी सुन रखी है टोपी बेचने वाले की और बंदर की कहानी। बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने सुनी होगी और शायद कुछ ऐसे भी होंगे जिन्होंने नहीं सुनी होगी ये कहानी। तो उन्हें मैं थोड़ी सी सुना देता हूँ और उसके बाद बताऊंगा कि कहानी में twist क्या है। तो बात शुरू होती है एक गांव में, किसी भी कहानी की शुरुआत ऐसे ही होती है। किसी गांव में एक टोपी बेचने वाला रहा करता था और वो टोपियां बेचने के लिए दूसरे गांव भी जाया करता था। तो दूसरे गांव जाते जाते रास्ते में उसे बहुत धूप लगी, तो उसने देखा कि एक बहुत ही घना सा पेड़ वहाँ पर है। तो उसने सोचा कि थोड़ी देर यहाँ पर रेस्ट कर लेता हूँ, और वो गया उस पेड़ के नीचे जाकर वो सो गया। और जब वो सोकर उठा तो उसने देखा कि उसकी सारी टोपियाँ गायब हैं, पोटली वहाँ पर खाली है, सब टोपियाँ गायब हैं। और टेंशन में इधर देखा उधर देखा, कहीं टोपियाँ नज़र नहीं आई। फिर उसने जब सर उठा के ऊपर देखा तो वहाँ पर बहुत सारे बंदर बैठे थे और सब बंदरों ने टोपियाँ पहन रखी थी। तो भाई साहब टेंशन में आ गए और टेंशन में उन्होंने अपने सर पर जो टोपी रखी थी उसे उठाया और ऊपर उन्होंने देखा कि बंदरों ने भी उनकी देखा देखी में टोपियां उठा दी। और उन्होंने फिर से टोपी अपने सिर पे रखी तो बंदरों ने भी रख ली। उन्होंने फिर से उठाई, बंदरों ने भी उठा दी। अब उन्होंने टोपी को ज़मीन पे पटका और बंदरों ने भी ज़मीन पे पटक दिया। तो भाई साहब ने वहां पे अपनी टोपियों को इकट्ठा किया, पोटली बनाई और चले गए। यहां तक की कहानी आप सबने सुन रखी है। अब इससे आगे की कहानी आपको सुनाता हूं। तो लगभग 20 साल के बाद उसका बेटा भी टोपियां बेचने लगा, मतलब फैमिली बिजनेस को आगे बढ़ाने लगा। तो उसने भी वही रास्ता अपनाया टोपियां बेचने के लिए, दूसरे गांव जाने के लिए। और जाते जाते वहां पर उसे भी वो पेड़ नजर आया, तो उसने सोचा कि क्यों ना यहाँ पे रेस्ट कर लूं। तो वो भी वहां पे रेस्ट करने लगा। तो उसे नींद आ गई और जब वो सोकर उठा तो उसने देखा कि सारी टोपियां गायब है। और उसे पहले से मालूम था कि अब टोपियां कहाँ हैं। उसने सर उठा के ऊपर देखा तो सब बंदरों ने टोपियां पहन रखी थी। तो भाई साहब ने वही अपना पापा ने बता के रखा था कि यार ऐसा कुछ होगा तो ऐसा करना। तो उसने अपनी टोपी को उठाया तो बंदरों ने भी उठा लिया। उसने अपनी टोपी को सिर पे रखा, बंदरों ने भी रख लिया। उसने फिर से उठाया, बंदरों ने भी उठा लिया। अब उसने टोपी को नीचे पटका और बंदर हंसने लगे। <laughs> भाई टेंशन में आ गया, ये क्या हो गया। पापा ने तो कहा था कि बंदर टोपी को नीचे फेंकेंगे। तो उसने क्या किया कि एक बार फिर से ट्राई किया, टोपी को उठाया और अपने सर पे रख लिया। बंदरों ने भी सर पे रख लिया। उसने टोपी को उठाया, बंदरों ने भी उठा लिया। उसने रखा, फिर से रख लिया बंदरों ने। उसने फिर उठाया, बंदरों ने फिर उठा लिया। अब उसने फिर से नीचे पटका और बंदर फिर हंसने लगे। <laughs> अब बेचारा परेशान कि अब क्या करूं। तभी ऊपर से एक छोटा सा बंदर नीचे आया और उसने जोर से खींच के एक थप्पड़ उसके मुंह पे मारा और बोला, बेटा अगर तेरे बाप ने तुझे सिखा दिया है तो हमारे बाप ने भी हमको सिखा दिया है।